हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। Freedom from hospital doctor Darbesh की एक नायाब देन है, जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को हॉस्पिटल जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बीमारी से निजात पा लें।
THYROID की बीमारी वाकई दोस्तों परेशान करने वाली चीज़ है, यानी हर रोज दवाई लेना और उसके बाद फिर नाश्ता करना, ये एक हमारी आदत बन जाती है, हमारी मजबूरी भी है। इससे बचने के लिए दोस्तों कई वीडियो मैं अभी तक आपको दे चुका हूँ, फिर भी आज कुछ स्पेशल बात आपको बताऊंगा जिससे आप बिना दवाई के, बिना गोली के अपना THYROID को ठीक कर सकते हो। उसका जो हार्मोन का सिक्रेशन नहीं हो पा रहा है या बहुत ज़्यादा हो रहा है उसको न्यूट्रलाइज कर सकते हो। दो ऐसे पत्तियां आपको बताऊंगा जिसके सेवन से ये प्रॉब्लम परमानेंटली दोस्तों ठीक होगा, और ख़ास करके जिनका टीएसएच लेवल बिल्कुल कम हो रही है या ज़्यादा हो रही है, दोनों में दोस्तों फ़ायदा होगा। बहुत ज़्यादा अगर टीएसएच जा रहा है तब तो फ़ायदा होना ही होना है। इसके साथ साथ टी थ्री टी फोर भी जिनका गड़बड़ी है उस पर भी दोस्तों ये फ़ायदेमंद होगा। ऐसे दोस्तों हजारों टिप्स आपको पता है, मैं अपनी किताब में दे रखा हूँ, my health in my hand. ये रेफरल बुक है, इलाज का बुक है, घर में रख के इलाज करने वाली बुक है, क्योंकि अगर हम ऑथेंटिक चीज़ें करेंगे तभी उससे फ़ायदा होगा, सटीकता के साथ करेंगे तभी दोस्तों फ़ायदा होगा। तो सटीकता कहाँ से सीखें? डायरेक्टली तो मेरे पास आप लोग आ नहीं पाते हो, जितना वीडियो में बताते हो उतना ही देखते हो। तो इसलिए ये किताब याद रख लो, my health in my hand Hindi, 650 page के आसपास। इंग्लिश में भी दोस्तों ये है my health in my hand, acupressure और आयुर्वेदा ढाई हजार टिप्स इसमें है, और कई सौ बीमारियों का इलाज हमने इसमें दे रखे हैं। तो आप इससे घर जरूर लाओ, online अमेजन से मंगाओ या डायरेक्टली हमसे भी मंगा सकते हो। Double eight two double six seven six three zero three या फिर double eight double zero four zero three seven five eight में व्हाट्सअप करो, अपना एड्रेस भेजो, आपके घर तक पहुंचा दिया जाएगा। चलिए आज के वीडियो की तरफ दोस्तों चलते हैं। पहला है कि थोड़ा ACUPRESSURE के पॉइंट को भी रिवाइज करा देता हूं आप लोगों को। साथ में एक एक्सरसाइज देखो, जिसको भी THYROID में गड़बड़ी देखा जाता है या आपका पैथोलॉजिकल टेस्ट में पता चल जाता है, तो दवाई तो जो खा रहे हो इमीडिएटली तो छोड़ नहीं सकते, इसलिए कुछ कुछ चीज़ें स्टार्ट कर लो। जैसे कि एक बताता हूँ, सांस लेते हुए ऐसे पीछे को लो थोड़ा से अपने सिर को, फिर सांस छोड़ते हुए गर्दन को आगे की तरफ करो।
सांस लेते हुए गर्दन पीछे, सांस छोड़ते हुए आगे। ये करीबन पीछे की तरफ 30 बार, आगे की तरफ 30 बार आप सुबह उठते ही करना है और एक बार शाम को दोस्तों करना है। और जब वो कंप्लीट हो जाए, थोड़ा यहाँ पे इस तरीके से मसाज भी दोस्तों कर सकते हो। इससे आपका THYROID ग्लैंड अच्छे से दोस्तों काम करेगा। और ACUPRESSURE का पॉइंट जैसे आपको मैं बताया हूं, ये है THYROID ग्लैंड का स्टिमुलेशन पॉइंट। सुबह यहाँ कम से कम 2 मिनट तक आप दबाव डाल सकते हो, इधर और इधर मिला के इस तरीके से। और टीएसएच लेवल को बैलेंस करने के लिए आपको इधर दबानी है कम से कम 30 टू 50 टाइम्स। मॉर्निंग में एक बार, फिर 11-12 बजे एक बार, शाम को, रात को 4 बार आपको कम से कम ऐसा करना है। ये हो गया दोस्तों THYROID का पॉइंट। जैसे कि आप लोगों को मैंने बताया कि दो पत्तियों के बारे में आपको बताऊंगा जो THYROID का लेवल को मैनेज करने में हमें हेल्प करेंगे। तो पहला है दोस्तों धनिया का पत्ता। धनिया के पत्तियों का पानी THYROID लेवल को मैनेज करने में काफी दोस्तों असरदार है, यानी फायदेमंद है। एक्सपर्ट के मुताबिक इससे मेटाबॉलिज्म हमारा बूस्ट होता है और साथ में बॉडी डिटॉक्सिफाई भी दोस्तों होता है। इसलिए जिनको भी लीवर की समस्या है, डायबिटीज ज्यादा रहता है, हार्ट में प्रॉब्लम रहता है या फिर कोलेस्ट्रॉल लेवल हाई रहती है, बॉडी से टॉक्सिन्स बाहर नहीं निकल पाता है, JOINT PAIN रहता है, सबके लिए दोस्तों लाभकारी है। धनियों के पत्तियों में vitamin A, vitamin C, vitamin K, साथ में कैल्शियम, फास्फोरस, आयरन और फाइबर भरपूर मात्रा में दोस्तों पाया जाता है। वजन जिनका नेचुरल तरीके से कम हो नहीं पा रहा है, ये एक अप्लाई करके आप देख सकते हो। यह पानी अगर हम रोजाना इस्तेमाल करेंगे, हड्डियां मजबूत होंगे, नसों में दोस्तों ताकत आएगा और वेट लॉस दोस्तों नेचुरल तरीके से होगा, फैट हमारा डिसॉल्व होगा। इसमें एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इंफ्लेमेटरी गुण पाए जाने के कारण ऑस्टियोआर्थराइटिस, रिमेटॉइड आर्थराइटिस, गाउट के समस्या में दोस्तों बहुत लाभकारी है, यानी घुटने का दर्द, कमर का दर्द, गर्दन का दर्द, एडी यानी हील पेन वगैरह में इसका इस्तेमाल बहुत फायदा पहुंचाएगा। 2 कप पानी में एक मुट्ठी धनियों के पत्ते को अच्छे से धो के इसमें उबालें। जब पानी आधा रह जाए, इसमें अदरक हल्का सा डाल के 1-2 मिनट उबाल लें और फिर इसको छान कर दोस्तों गुनगुने हालत में पिएं। सुबह खाली पेट पीने से दोस्तों सबसे ज्यादा लाभ आपको मिलेगा। बहुत ज्यादा गर्मियों का अगर समय है तो पानी को ठंडा करके भी पी सकते हो। दूसरा दोस्तों है THYROID के लिए तुलसी के पत्तियों का पानी। ऐसे तो आप सबको पता है तुलसी का पत्ता बहुत ही लाभकारी है। तुलसी जो है दोस्तों थायरोक्सिन के लेवल को कम करती है। हाइपोथायराइड में इसका सेवन सबसे ज्यादा फायदेमंद होता है, यानी फायदेमंद माना जाता है। तुलसी में एंटी फंगल, एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल और एंटी इंफ्लेमेटरी गुण दोस्तों पाया जाता है, जो THYROID के लक्षण को कंट्रोल करने में दोस्तों मदद करता है। इसमें विटामिन सी, कैल्शियम, जिंक और आयरन भी दोस्तों भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इसलिए जो जो बीमारी मैं आपको कहा थोड़ी देर पहले, वो सारा बीमारी दोस्तों इसमें कवर अप होगा। जिन माता बहनों को ब्लड की कमी है, हीमोग्लोबिन लेवल हमेशा डाउन रहता है, वो ये दो पत्तियों का जरूर और इमीडिएटली इस्तेमाल करें, चाहे अल्टरनेटिव डे करके ही कर सकते हो। एक दिन ये पत्ती, दूसरे दिन दूसरा पत्ती। तुलसी की पत्तियों में इतनी दोस्तों गुणकारी चीजें हैं कि आप सोच नहीं सकते। शरीर में हार्मोनल जिनकी इम्बैलेंस होती है, यह इसको ठीक कर देता है, यानी पीरियड वगैरह की जिनकी समस्या है वो बिल्कुल ठीक हो जाता है। जो लड़कियों का खास करके गाल वगैरह में बाल उगता है पुरुषों की तरह, हार्मोन के गड़बड़ी के कारण शरीर उनका बहुत ज़्यादा मेल जैसे हो जाता है, उनके लिए दोस्तों भी बहुत लाभकारी है। यानी हार्ड जो हो जाता है शरीर का सरफेस, वो भी दोस्तों कोमल होता है, यानी हार्मोनल चेंजेस को ये बैलेंस करता है। तुलसी की ताजी पत्तियों को तोड़कर इसका रस निकालें, कम से कम आठ दस बूंद होनी चाहिए। इसे सुबह खाली पेट पानी के साथ ले सकते हो, यानी एक गिलास पानी में ये जो ताज़ा रस निकाले हो तुलसी का, उसको डाल के आप ले सकते हो। इसमें थोड़ा सा एलोवेरा जूस भी दोस्तों मिलाकर भी लोगे तो और ज्यादा फायदा होगा। अदरवाइज सीधे आप एक डेढ़ गिलास पानी में पंद्रह के आसपास तुलसी का पत्ता डालें, एक छोटा टुकड़ा अदरक और एक काली मिर्च या दो काली मिर्च का पाउडर इसमें मिलाएं। जब पानी आधा रह जाए तो चाहे तो हल्का गुड़ मिला के ले सकते हैं या बिना गुड़ के भी आप इसको सीधे पी सकते हो। दो तरीके से अगर आप ये पत्तियों का सेवन करते हो तो स्वास्थ्य के लिए बहुत ज्यादा लाभ होगा, वजन आपकी कम होगी, हड्डियां मजबूत होने के साथ साथ आपको दिल का दौरा दोस्तों कभी नहीं पड़ेगा, किडनी, हार्ट, लंग्स, लीवर सारा अच्छा काम करेगा। जिस टॉपिक के लिए आज ये वीडियो बनाया गया है कि हमारा THYROID का दवाई छूटेगा और THYROID की बीमारी दोस्तों दूर होगा। THYROID में जो समस्या है, जो विकृति है दोस्तों, वो परमानेंटली सॉल्व होगा। आशा करता हूं ये जानकारी वाकई आपको फायदा पहुंचाएगा। तो करीबन दो महीना तो आप करके देखिए, जिन्हें भी लाभ होता है आप कमेंट बॉक्स में जरूर डालें और बाकी लाभ होने के बाद अपने जो नियरर डियरर हैं उनके साथ भी दोस्तों शेयर करिए वीडियो को। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप इमीडिएटली शेयर करें, मगर लाभ होता है तो ज़रूर शेयर करें। साथ में बाकी वीडियोज भी दोस्तों देखें, सत्रह अठारह सौ वीडियो अब तक हो चुका है। आपके सारा तकलीफ के बारे में मैं उसमें डिटेल्स में जानकारी दिया हूँ। कहीं कोई डाउट होता है आप मुझे पूछ भी सकते हो। और कहीं अगर आपको सर्जरी लिखता है डॉक्टर, तो दोस्तों मैं आज भी सलाह दे रहा हूं, हजारों मरीज अच्छे होके गए हैं, सर्जरी नहीं हुई है आज तक, आपका भी नहीं होगा। चाहे स्पाइन का सर्जरी हो, घुटने का सर्जरी हो, हिप जॉइंट की सर्जरी हो, या फिर किसी भी तरीके का समस्या है, उसका समाधान दोस्तों नेचुरल तरीके से हम कर सकते हैं। और जो बच्चों को ऑटिज्म है, सीपी चाइल्ड है, दिमाग में कमजोरी है, ठीक से चल नहीं पा रहे हैं, ठीक से बोल नहीं पा रहे हैं, आप बाकी थेरापी के साथ साथ ACUPRESSURE थेरापी अगर अच्छे ढंग से कराओगे, खुद माँ बाप सीख के उसके डॉक्टर बनोगे, तो ज़िंदगी भर आपको परेशान नहीं होना पड़ेगा, दस जगह जाके आपको धक्के नहीं खाना पड़ेगा। आशा करता हूं दोस्तों साथ होके काम करेंगे, मिलजुल के रहेंगे, एक दूसरे से नॉलेज शेयर करेंगे, तभी Freedom From Hospital को साकार कर पाएंगे। थैंक यू वेरी मच दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।